नमस्कार दोस्तों, तो आज बनाते हैं Vegetable Chop. ये बहुत ही अच्छा एक Snacks है, आप कोई भी पार्टी में इसको सर्व कर सकते हैं। लाजवाब टेस्ट होता है दोस्तों, बहुत ही हेल्दी भी बोल सकते हैं आप। हो सकता है ये डीप फ्राई है पर बहुत हेल्दी है। तो चले शुरू करते हैं Vegetable Chop.
तो सबसे पहले दो चम्मच हमने रिफाइंड तेल यहाँ पे डाल दिया। उसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा काला जीरा और डाल देंगे थोड़ा सा सौंफ। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जिंजर, अदरक को बारीक काट के डाल दिया, आप कूट के भी डाल सकते हैं। और डाल देंगे बारीक काटा हुआ गाजर, बीन्स और डाल देंगे इसमें दो कद्दूकस किया हुआ Beetroot. तो बीट को भी इसमें डाल दिया। अच्छे से इसको मिला लेंगे और डाल देंगे इसमें थोड़ा स्वाद अनुसार नमक। और इसको अच्छे से मिलाने के बाद कवर करके चार से पाँच मिनट इसको पकने के लिए रख देंगे। और उसके बाद देखिए दोस्तों अच्छे से पक गया। तो इसमें डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और डाल देंगे Chilli Powder. इसमें डाल दिया दो से तीन आप मैश किया हुआ बॉयल आलू अच्छा से या कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो इसको बढ़िया से मिला लेना है और डाल देंगे इसमें बारीक काटा हुआ धनिया के पत्ते। ऊपर से डाल देंगे इसमें थोड़ा सा मूंगफली के दाने, ये फ्राई किया हुआ पहले से ही, और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। तो दोस्तों ये जो मसाला है आप जितना अच्छा से सुखाएंगे उतना अच्छा आपका अंदर भी बनेगा। तो इसको बंद करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। बस प्लेट में डाल के थोड़ा कोई भी बर्तन में अब निकाल के इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है।
तो दूसरा पतीला में हम लोग दूसरा काम करते हैं, दूसरा बॉल में डाल देंगे दो चम्मच मैदा और डाल देंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा नमक एक चुटकी, और इसको पानी डालकर अच्छा से एक स्मूथ बैटर हम बना लेंगे। अच्छा से मिक्स कर लेना है, कोई लम्स नहीं रहना चाहिए इसमें, दाने दाने बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, बैटर हमारा तैयार हो चुका है। तो दोस्तों रेसिपी अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और आप मेरे चैनल में नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो ऐसे हाथ में थोड़ा सा तेल लगाइए और जितना बड़ा आपको बनाना है Vegetable Chop तो उस हिसाब से आप इसको ले लीजिए और ऐसे ही हाथ के ज़रिए थोड़ा सा घुमा के देखिए गोल वाला एक इस तरह से गोल बना लीजिए। आप चाहे तो इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, आप चाहे तो कटलेट के जैसा भी इसको शेप दे सकते हैं, कोई बात नहीं। ये बस इसी तरह से सभी मसाले को हम गोल गोल बना लेंगे। तो देखिए सारे मसाला हम बना लिया हूँ इसको। आप क्या करना दोस्तों, यहाँ पे चाहिए थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स, ब्रेड का पाउडर। तो ये रेडी कर लिया हमने, ब्रेड को अच्छे से रगड़ के थोड़ा सा पाउडर बना लिया। आप मिक्सी में डाल के भी इसको पीस सकते हैं। तो देखिए बैटर भी हमारा तैयार है, हर तीनों चीज़ हमारा तैयार है। तो क्या करना है, इस तरह से इसको एक जो मसाला है इसको पकड़ के पहले हमारा जो बैटर बना के रखा हूँ मैदा का, उसमें डालिए। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो खाली मैदा से भी बन जाता है। और उसके बाद निकाल के आपको क्या करना है, ब्रेड क्रम्स अच्छे से लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों, उसके बाद इस तरह से हाथ से अच्छा से दबा दबा के बनाइए। तो इस तरह से भी आप डायरेक्ट फ्राई कर सकते हैं, और नहीं तो आप क्या करना है दोस्तों, जैसे मैंने पहले बार बनाया इसको फिर क्या करना है, इसको डबल कोट लगाना है। डबल कोट मीन्स इस तरह से फिर से देखिए, इसको एक बार उठा के फिर ऐसे डालिए घोल में और फिर इससे निकाल के ब्रेड क्रम्स लगाइए। तो सिंगल लगाने से भी आपका बन जाएगा, और डबल लगाने से क्या होता है, इसका जो क्रंचीपन है, कुरकुरापन है, वो बहुत अच्छा से होता है और बहुत अच्छा लगता है। तो एज you like, आपको अगर सिंगल वाला पसंद है तो सिंगल, नहीं तो डबल कोट लगाइए। ऐसे मैं जैसे अभी डबल कोट लगाया हूँ इसमें, और करना है गरम तेल में फ्राई।
मीडियम हीट में इसको फ्राई कीजिए। देखिए बहुत अच्छे से एकदम कुरकुरा बनेगा। कलर बहुत ही अच्छा है। तो आज हमारे घर में लाइट नहीं है करके कलर का थोड़ा सा डिसकलर दिख रहा है, पर बहुत अच्छा कलर है दोस्तों और खाने में तो लाजवाब है। तो बाकी भी हम इसी तरह से बना लेंगे। तो देखिए तैयार हो चुका है हमारा वेज चॉप, vegetable chop. तो बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों। तो मेरे साथ ऐसे ही बने रहे। Thank you for watching.